और पहरे विद्यारतियों आज अपन कक्षा 10 विशेगणित प्रसनावली 5.3 का प्रसन नंबर 12 से 16 का द्यन करने कोशिश करेंगे और आज प्रसनावली का पार्ट नंबर 14 है तो इससे पहले जो वीडियो था उसमें बूलोस पार्ट नंबर 12 लग गया था वो पार्ट नंब 13 में अपन ने 11 तक क्यूशनल कर लिए थे आज अपन 16 तक हल करने की कोशिश करेंगे तो देखें भई प्रसन नंबर 12 प्रसन नंबर 12 है मारा देखो ऐसे उदार्ण में ने बहुत समझाए आपको प्रसन नंबर 12 प्रसन नंबर 12 है ऐसे उदार्ण समझाए हैं देखो थोड़ा सा अपने रब काम प्रारंब करते हैं देखो ऐसे ऐसे प्रथम 40 दन पूर्णांकों का योग ग्याद कीजिए कितने दन पूर्णांक 40 और प्रथम का मतलब स्टार्ट से जो छैसे वी बाज़े हैं प्रसन आदाए छैसे वी बाज़े हैं आठ के गुणज हैं है ना चार शे बाग जाता है पूर्णते वी बाज़ित हैं है ना ऐसे तो सारी बात ही किए देखो मैंने आपको रफली बताया था थोड़ा सा मैं रब बात करूं कि सबसे पहले में ऐसे प्रसंद देखने हैं दुनिया में जो मतलब छैसे वी बाज़ित हैं देखो पर्थम 40 दन पूर्णांक दन का मतलब पोजिटिव और पूर्णांक का मतलब ऐसी सिंख्ये हैं है ना जो जीरो से प्रारम बोकर अनन तक चलती है पूर्ण सिंख्ये किलाती है तो जैसे मालो जीरो है एक है दो है तीन है चार है पांच है छे है साथ है आठ है नो है दस है ग्यारा है बारा है ऐसे मतलब यह चलती रहेगी तो ऐसे सिर्व बाज़ित होने वाले पूर्णांक का आपको ग्याते करने हैं तो देखो सबसे पहले मैंने आपको उस समूर्णा में भी समझा है था यहां हमें दनपूर्णांक वाली सिंक्या है कौन सी जिन में छे का बाग जाता है क्या बताओ जीरो में जाता है नहीं एक में जाता है नहीं दो में जाता है नहीं तीन में नहीं चार में नहीं पांच में नहीं हाँ छे में जाता है तो छे एक ऐसी सिंक्या है है जिसमें छ 6 वाग जाता है उसके बाद में तेखो 7, 8, 9, 10, 11 फिर किते में जाता है 12 में, यानि हमारी बास हम बोले थो 6 पाड़ा, 6, 6, 12, 12, छे 3, 18, 16, 14, 24, ऐसी सेंक्याओं की सुची है, है ना इसके 40 पद्दू का योग ग्याद करना है, किते पद्दू का योग? 40 पद्दू का योग वैसे इतना सा परसन है अगर आपको ऐसे देता है कि 6, 12, 12, 24, 40 पदों का योग तो हमारे परसनावली 5.3 का पहला परसन बन जाएगा यह समझ में आ गई होगी तो ऐसे मतलब पहले सबसे पहले आपको लिखना है और लिखकर के और बाद में हल करना है तो देखो मैं बताता हूँ आपको देखी फिलीज एक मैं बताता हूँ इससे एकलाब करेंगे देखो 6 विवाजित ऐसे लिखेंगे 6 से 6 से विवाजित 6 से विवाजित दन पूर्णांक निम्न है 6 से विवाजित दन पूर्णांक निम्न है 6 12 18 हना चछो का 24 चपंजे 30 हना और इसका क्या जात करना है 40 पदू तक योग जात करना है 40 पदू तक योग जात करना है बैस ऐसे करना है प्रसन को तो यहां यहां प्रथम पद ए बराबर यहां प्रथम पद ए बराबर प्रथम पद ए बराबर छे सारवंतर सारवंतर देगो अगले पद मेंशे पिछला गठाना है इसमें गलती नहें करें D बराबर क्या लिखेंगे भाई A2 माइनस A1 आगामी पद माइनस पूरू गामी पद A2 का माण कितना है भाई 12 12 मेशे 6 गया तो D का माण भी किता है भाई जितने का अपन पाड़ा बोलते है है ना उतना ही उसका सारवंतर होता है ओके भाई अब देखो पदू की सिंख्या कितनी है एन पदू की सिंख्या एन बराबर पदू की सिंख्या पदू की सिंख्या एन बराबर कितनी है भाई 40 अब आपको क्या गयात करना है 40 बराबर क्या होगा यही तो गयात करना है तो A की जगह अपन 6 रखेंगे, शारवंतर की जगह भी 6 रखेंगे, और कितने पदों का भई, 40 पदों का योगफल गयाते करना है, तो S N बराबर, N बटा 2, 2 A प्लस, N माइनस, 1 इंटू, D से, इस सुत्र से, क्यों, यही सुत्र क्यों लगाया, क्योंकि मैं समानतर से D दे र N, N का मान, 44 माइनस, 1 और D का मान, भी कितना पूत्रे, 6 तो S, 40 बराबर, यह तो किता हो गया, बैई, 20, 40 में दोका बाग दिये तो कितना है, 20, 6 दूना कितना हो गया, 12,而 49 इंटू 6, 49 इंटू 6, तो S, 40 बराबर, S, 40 बराबर, S, 30 बराबर, S, 40 का मतलब क्या है, एस चालिस का मतलब है चालिस पदू का योग तो ट्वण्टी तो एल्वे चैसे गुणा करो इसको तो नोचिक चोवन का चारा इंचिल की किते होगी वे पांच और छातिया ठारा ठारार पांच अठारार पांच तेवीश तो दोसो चो तीस दो सो चो तीस में बारा एड़ करो बारा एड़ करें तो कितना है बाई है चार और दो छे और तेईस और एक चो इस दो सो चीह अड़ीस दो सो चीह अड़ीस को किस से गुणा करो बीश से तो एक बिंदू तो शिदा ही लगा दो च्छे दुना बारा का दुशल की एक च्छार दुना आठ एक नो हैं हाशल की होती नहीं और दुदुना कितना वही च्छार तो कितना है वही च्छार जार नो सो बीस आंसर को आंसर को आंसर की बास हमें लिकना है क्या लिखना है वई अता है अता है इधर लिख देता हूँ अता है छैसे छैसे भी बज्जे अता है छैसे भी बज्जे प्रथम प्रथम चालीस धन पूरुनांकों का योग दन पूरुनांकों का योग चारजार नो सो बीस है ये मारा क्या है वई आनसर समझ गए होंगे पूत्र लिख लें इसको आराम से कि लिखने टक का टाइम खुद का ही होता है रोक के लिखे न तो है कि एक बार रिपीट कर देता हूं कि देखे जरा आपका कि सीधा ही लिखना आपको चैसे भी बज्जे दन पूरुनांक निम्न है अब ये दुबारा इसलिए समझा रहा हूं कि इससे अगला परसन है न आ वह आपको करना है क्या करना है आपको करना है है ना तो उसमें तेरों परसन है रहे हो मैं पहले परसन दिखाऊं उसकी बाद में रिपीट करता हूं परसन यह है कि आट के पर्थम पंद्रा गुणुण का यूग ज्यात करो गुनज के दो वी बाज्य के दो या बाग जाने वाली संग के दो सब का बान एक ही है तो बताओ यहां आठ के पर्थम पंदरा गुनज कोन से हैं बस आपको सिधा ही लिखना है देखो रब समझा रहा हूं कि आठ आठ दूना सोड़ा आठ ती चोईस और इसके कितने गुनजू का हैं पंदरा गुनजू का यानि पंदरा पदू तक क्या ग्याद करना है योग ग्याद करना है समझ मैं आई पूतर अब देखे जड़ा अब इसमें एक का मान तो कितना है आठ और डी का मान कितना है है ना सोड़ा में से आठ गया है ना तो डी का म बराबर कितना भई पंदरा सही और कौन से सुतर में रखेगा एस एन बराबर एन बटा टू टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी में रखेगा और आ जाएगा समझ गए बात को तो देखिए अपन बात करते हैं दुबारा पिछला तो परसन आपको समझाया तो उसमें एक का मान कितना एक का मान दे कुछ है और डी का मान भी कितना च्छ है पदू की सिंग के किती चालीस तो अपर ने इस सुतर में रखा गए एन की जिगे चालीस एक की जिगे च्छ है और डी की जिगे चालीस एक एन की जिगे चालीस डी की जिगे च्छ है और इनको कैलकुलेट किया, किल्कुलेट करना खुद काना चाहिए ना इस बास हमें, आप किस का करोगे, वई, इस का करोगे, समझ गए होंगे, है ना, तो, अब नेक्स्ट परसन, बात करते हैं अपन कौन से की बाई चोद्वे क्यूशन की चोद्वे क्यूशन भी ऐसा ही परसन है आज अलगी परकार के परसन एक बार ऐसा परसन परिश्या में आया हुआ है जीरो से लेके पचास के बीच विसम संक्यों का योग ज्याद कीजिए देखो थोड़ा समझते हैं पहले कई बार तो परसन क्या आता है कई जीरो से लेके जड़ा सुनना जीरो से लेके दो सो पचास तक जीरो से लेके दो सो पचास तक सम संक्यों का योग ज्याद कीजिए किसका ज्याद करना है सम संख्याओं का योग ग्यात कीजिए कई बार ऐसे कहता है कवाई जीरो से लेके सो के बीच अब बजे संख्याओं का योग बल ग्यात कीजिए तो हमें डूंडनी पड़ेगी कि इस से एक और सो के मद्दे बजे संख्याओं कितनी है जीरो और सो के मद्दे सम संख्य कितनी है अब हमारी से परसंद पूचा कर jetła है के जीरो और पचास के बीच में विसम संख्य है कौनसी है लड़को लड़का विसम संख्यार समी विसम और सम नहीं जाने का आना तो वो कैसे करेगा देखो लड़को एक, तीन, पाँच, साथ, नो, ग्यारा, तेरा ये संक्याई कौन सी है विसम संक्याई विसम संक्याई की परिवास ऐसे है जिसमें दोका बाग नहीं जाता है दोका बाग नहीं जाता है है ना? यानि ऐसी संक्याई हमारी बास हम बोद रहा हूं दोका बाग नहीं जाता है नहीं तो क्या है कि ऐसी संक्य हैं जो दोसे भी बाजिये नहीं है उन्हें क्या कहते हैं भई भी समसंक्य हैं कहते हैं और समसंक्य हुमें दोका बाग पूरी पूरी बार जाता है दोका बाग पूरी पूरी बार जाता है पूरी पूरी बात ढता है मतलब ऐसी संग्याय daily जो दोस्य पूर्ण तबी बाजीत है उन्हें सम्संग्याई कहते है तो कौन कौन सी संग्याई है देखो सम्संग्याई है ग्रेते हैं 2, 4, 6, 8 आँ आप समझ गए हूंगे आप सम्संग्याई और अब अबजे सिंखें कुन सी इसमें स्विम के अलावा है ना स्विम के अलावा स्विम और एक भी होता है स्विम के अलावा दूसरी सिंखें का बाग नहीं जाए अलावा दूसरी का बाग नहीं जाए है ना नहीं जाए ऐसी संक्या को क्या कहते हैं अब आज ये संक्या कहते हैं समझ गए भई हाँ तो आपको अब जो परसन है इसमें जीरों से पचास के बीच में जीरों से पचास के बीच में आपको क्या गयात करने हैं भई जीरो और पचास के मद्देवी समसंग हैं हैं कितनी तो देखो जड़ा देखते हैं तो इसमें हमें ज्यादा है एक्स्ट्रा दिमाग लिए लगाने की ज़रत नहीं है शीदा ही लिखना है हमें देखो एक बार और समझाता हूं ठीक है भाई जीरो से लेके पचास तक मैं यह परसंड पूछने के पैटल बह良गो है अब बताओ इनिमेंसे कौन कौन ची संद्ने ऐसी हैं जो विसम है और पचास तक हैं तो देखो क्या एक विसम है हां एक विसम है तो एक को लिख पाँच हो गई तो एक तीन पाँच साथ अब लास्ट में कौन सी संक्या भी समय क्या पचास भी समय नहीं ये तो समय तो कितनी है भाई गुंचास तो ऐसा परसन अपड़ने दूसरा परसन किया है परसनावली का ये परसन क्या है कि ऐसा परसन था आपके कि एक प्लस तीन प् साथ प्लस उनचास का अना पड़ेगा सबसे पहले हम अगियां करना पड़ता था कों सा अक beiden से हमें हैन कमान ग्यात करना पड़ेगा सइना तो इस पीजु तो मिन दोनु new पहले गयात करो तो चार के गुणज क्या होंगे चार आठ है ना जशिव दार्ण मेंने समझाय था चार ती बारा डोट डोट लास्ट में कितने में बाग जाता है तो शेम पैटर्न वही है तो सबसे पहले में इस गुंचास से एन का मान गयात करना पड़ेगा यहां पर्थम पड कितना पर्थम पड तो एक है और सारवंतर कितना इनमें दो दो का डिफ्रेंस है सब में है ना बैस मतलब सारे के सारे पड है ना वो समांतर स्रेडी की परिवासा को फोलो करते हैं समांतर स्रेडी की क्या परिवासा लिखाए थी कि पर्थम पड को चोड़कर अन्य बैटरन के वो आपको स्वेम करने हैं तो लिखेंगे अपने हल हल लिखेंगे वही हल हल लिखेंगे देखो जीरो और ज्यादा बात नहीं लिखनी परशन में जीरो और पचास के बीच जीरो और पचास के बीच विसम संख्याएं निम्न है विसम संख्याएं निम्न है संख्याएं निम्न है निम्न है कौन सी वई एक तीन पांच साथ नो ग्यारा तेरा उन्चास है ना अब बस हमें तो यहाँ पैचान करने हैं इनका योगफल गयात करना है तो यहाँ लिखेंगे यहाँ यहाँ प्रथम पद ए बराबर यह है जो की एपी है वस ऐसे भी लिखना है जो की क्या है वही एपी है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है तो यहाँ प्रथम पद ए बराबर यहाँ प्रथम पद ए बराबर एक सारवंतर डी बराबर सार्वंतर D बराबर कितना है भई 3-1 यान शुत्र स्वेम लिखेंगे दी बराबर कितना है है भई 2 और एन्वापद एन्वापद यानि अन्तिम्पद है यह एन्वापद एन बराबर कितना है भई 49 इस से मैं क्या जाद करना पड़ेगा भई N का पता नहीं है और योग फल तो पर्थंपदोर अंतिमपद वाले सुतर से निकाल देंगे तब A N बराबर तो लिखेंगे तब A N बराबर है A प्लस N माइनस वन इंटू D बराबर कितना है बई गुंचास बसुतर लगा दो A का मान कितना है एक N का मान हमें मालूम करना है और D का मान हमारे पास कितना है बई टू बराबर उनचास ठीक है बई तो पहले गुंचास कर दें एक प्लस टू N माइनस टू बराबर कितना बई उनचास देखो बच्चो एक में से दो गया तो माइनस का एक एक में से दो गया जगे रह जाएगा एक दाइंपक्स में चला जाएगा तो टू एन बराबर तो क्या है भाई टू एन बराबर टू एन बराबर उन्चास प्लस एक उन्चास प्लस एक तो एन बराबर क्या हो गया भाई पचास बटे दो एन बराबर पचास बटे दो एन बराबर कितना गया भ पदों की सिंख्या एन बराबर थीक है वही पदों की सिंख्या एन बराबर आई है पचास अब हमें तो योग फिल गयात करना है अब ऐसे इन बराबर देखो पर्थमपदो रंतिमपद गयात है हना तो ज्यादा परिशानों ने की जुरत नहीं हमारा सुट लगा दे तो ऐस और लास्ट पद कितना इसका गुंचास है ना तो ऐस पचीस बराबर कितना हो गया है पचीस बटे दो और इंटू कितना भाई पचास पचास से काट दो दो एकम दो पची दो ना पचास पची दो ना पचास और पचीस को पचीस से गुणा करो तो पच्ची पच्ची कितना होता है वै शह सो पच्चीस पच्चीस को पच्चीस से गुणा करते हैं तो कितना आता है वै शह सो पच्चीस लास्ट में उत्तर की बासा क्या है उत्तर की बासा है जीरो और जीरो और पचास के मद्दे पचास के बीच विसम संख्याओं का योग कितना है भई 625 है अब परसन में सम पूछ ले है ना और पूछ ले तो आपको वैसे ही करना है लिख लिया होगा बई चलते हैं नेक्स्ट क्यूस्टन की तरफ तो अपना अगला परसन है आपको लाल के परसन लिखने है परसन पूरा होते ही लाइन खीचनी है तो क्यूस्टन नमबर पंद्रा निर्मान कारिये से सम्मंदित किसी ठेके में एक निशितिति के बाद कारिये को विलम से पूरा करने के लिए जुर्माना लगाने का प्रावधान है विलम का मतलब देरी से जैसे ठेके दार ठेका ले लेते हैं और यह कहते हैं कि मैं ये काम एक मैने में पूरा कर दूँगा अगर वो एक मैने में पूरा नहीं करते हना तो उसके क्या लगती है पहले इन्थी लगती है जिसे जुरुमाना कहते हैं तो जुरुमाना लगाने का प्रावदान इस प्रकार है पहले दिन 200 रुपए कि यदि काम का निर्मान एक दिन लेट वा तो आपको 200 रुपए देने पड़ेंगे दूसरे दिन डाइस सो रुपए यानि पचास बढ़ गए तीसरे दिन तीन सो रुपए यानि पचास बढ़ गए देखो प्रथम पद कितना भई दो सो दूसरे दिन डाइस सो तीसरे दिन तीन सो बताओ चोथे दिन कितना आएगा साधी तीन सो इत्यदी पर तेक उतरोतर दिन का जोरुमाना अपने शे ठीक पहले दिन के जुरुमाने शे कितना दिक है पचास रुपए दिक है यानि एक ठेकेदार को देखो मतलब क्या हुआ कि पहले दिन पहले दिन अगर काम लेट होता तो 200 रुपए दूसरे दिन लेट होता तो 500 रुपए तीसरे दिन लेट होता तो 300 रुपए चौत्छे दिन लेट होता तो 300 रुपए ऐसे मतलब इसका काम चालो गया किसका ठेकेद का लेट हो गया गया वह कार ये तीश दिन वे लम कर देता है तो 30 की पेलेंटी लग गई खे तो बता भाई 24 पेले दिन पैलेंटी हैं दूसरे दिन की पैलेंटी डाइस सो रुपए तीसरे दिन की पैलेंटी तीन सो रुपए चोते दिन की पैलेंटी साड़े तीन सो रुपए अब मैं ऐसे पूछू आप से कि मालो कि उस आदमी का काम दो दिन लेट हो गया तो उसको कितने रुपए देना पड़ प्लेंटी के रूप में तो देखो कितना रुपया देना पड़ेगा बताओ एक दिन का दो सो दूसरे दिन का डाई सो तो दोनु दिन के मिला करके आपको कितने रुपय देने पड़े हैं यो इसको साड़े चार सो रुपय यानि कमपनी जैसे मालो ठेके दार हैं हैं लंबे- ठेके पे काम करवाती है तो कोई काम को लेट करता तो उसको जुरुमाना देना पड़ता है टाइम पे करता है तो गवर्मेंट इसको टाइम पे पैसा दे देती है तो उसकी कटोती हो जाती है या वापस देना पड़ता है तो ऐसे ही मालो यह यह पहले दिन के दो सो लग ग उतना जुर्माना देना पड़ेगा बात सही गलत बताओ उतना जुर्माना देना पड़ेगा यांनि हमारी सरेडी बन गई वह हमारी हमें ये परशन कैसे पूछा गया है कब इस राइडben के बज़ेशे, 200 ओड़ाई, 200-300, यानि परते एक दिन 50 रुपए की बरदी होती है, तो परते एक दिन यद्दी 50 रुपए की बरदी होती है, हैना तो ये समांदरस रिडियाने, शीत्सिंग étant जुरूरी है रो जना में तो अब हमें 30 दिनों का योगफल गयात करना है समझ में आयोगी बात भाई मैं क्या कहना चाहता हूँ आप हैं क्या सोच रहे हैं तो आपको बैस सीधा सा लिखना है का जुरुमाने के रूप में जो राशी दी जा रही है वो एक समांतर सेड़ी है वो एक क्या है वई समांतर सेड़ी है और समांतर सेड़ी के हमें 30 दूं का योगफल गयाते करना है ऐसा हमें परसन वाले को दिखाते हुए परसन कोल करना चालू करना है तो करते हैं देखो पहरे परसन की सुरुआत हाँ तो देखो हम हल करते हैं लिखेंगे बहले हल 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 यह है कि जर्माने की राशी जर्माने की राशी जर्माने की राशी निम्न परकार है जो एक एपी है या जुर्माने कि राशी एपी के रूप में है ऐसे भी लिख सकते हैं कैसे वही 200, 250, 300, 400 और कितने दिनों तक 30 दिनों तक उसके राशी कितने दिनों तक लगेगी 30 दिनों तक तो अब लिखेंगे अपन हैं कर यहाँ ए बराबर यहाँ प्रतंपद ए बराबर 200 रुपए शारवंतर डी बराबर कितना है वही पचास रुपया कितना है वही या रुपये चे कोई मतलब नहीं है ना यह तो हमारे तो यहाँ तो सारवंतर की रूप में काम में आ रही 30 दिन में पदू की सिंख्या पदू की सिंख्या N बराबर कितने दिन भाई 30 दिन S N बराबर S N बराबर S N बराबर N बटा टू 2 A प्लस N माइनस 1 इंटू D समांतर से डी जी गई है तो यही सुत्र लगेगा 30 दिनों में वो आदमी है कितना रुपया पलेंटी के रूप में दे देगा A कामान 200 है N कामान 30 है 30 माइनस 1 O D कामान 50 रुपया था S 30 बराबर S 30 बराबर हो गया बाग दे दो वई बाग दे दो हाने तो 30 में 2 का बाग दिया तो 5 आया और 200 दूना 400 और प्लस गुण 30 इंटू 50 सलो वई S 30 बराबर 15 39 को 50 से गुणा कर दो तो देखो 0 5 से पाड़ा बोल दो 45 का 5 आशिल की 4 5 का पाड़ा बोल दो 5 दून अदसर 4 14 तो कितना हो गया 1450 S 30 बराबर कितना हो गया 15 इंटू 14 और 400 कितना हो गया 1850 1850 को अब पन्दरा से गुणा कर देते हैं तो देखो 15.75 का 5 आशिल की 7 है 15 अटा 120 और 7 127 आशिल की 12 और 15 और 12 कितना हो गया 27 तो 27,750 आपको तो यहां तो शिदा ही लिखना है 27,750 उत्तर को उत्तर की बास हमें देना है तो अता है लिखेंगे अता है 30 दिनों की 30 दिनों की जुर्माना रासी 30 दिनों की जुर्माना रासी सही कितनी है वही 27,750 रुपए है 27,750 रुपए है समझ में आगई बात वही यानि हमें जेगो परसन में क्या करना है एक ठेकेदार है उसके एक दिन का जुर्माना 200 दूसरे दिन का जुर्माना डाई इसको ऐसे ने समझे के भाई एक दिन का जुर्माना 200 और दो दिन का जुर्माना डाई ना परती दिन का जुर्माना है आज एक दिन लेट हो गया तो दो सो रुप़े उसको देने पड़ेंगे दो दिन लेट हो गया तो दो सो और डाई सो ऐसे एक दिन का दो सो दूसरे दिन का डाई सो तो टोटल किता हो गया साड़ी चार सो तीसरे दिन उसको तीन सो रुप़े और देने पड़ेंगे 200 भी देगा 200 भी देगा 300 भी देगा समझ में आगी ना और ऐसे ही मतलब 30 दिन उसका काम लेट हो गया तो 30 दिन काम लेट हो गया तो हमारे पहले पद ये जो रुपए हैं जुर्माने के ये एक समानतसरे डिये हैं 200 हैं और सारवंतर कितना आगए वही 50 पदू की सिंख्या कितनी आगए वही 30 और इस सुत्र में रख दिया और 27,750 रुपए उस आदमी के क्या लग गया वही जुर्माना लग जुर्माना तो लगे गई काम समय पर करता समय पर करता तो उसके जुर्माना नहीं लगता समय पर लगा काम उसका पूरा रभून नहीं हुआ तो क्या लग गया उसके जुर्माना 27,750 रुपए लग गये वही अब देखे वही सोड़वा क्यूशन आज साइद इतने के लिए भोला था तो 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 लो लास्ट क्यूशन अपने देखते हैं देखो ज़रा देखो अपने जो पर परसनावली है वो समांतर सेडी हैं क्या है वही समांतर सेडी है और समांतर सेडी में मतलब अपने ना वो कई परकार के परसनल खूँचे हैं और बड़े इजी परसन है पूरी परसनावली ओने के बाद में एक बार सभी विद्यार थी है ना आराम से पूरे परसनों को देखें पूरे परसनों को जैसे ही आप देखोगे है ना तो आपके मतलब परसन ऐसे समझ में आ जाएंगे सारे वीडियो एक साथ देखोगे तो कि एक दम बिलकुल का भई इस परसनावली के तो पांच नमबर हमारे पके हैं दुनिया की सबसे सरलतम परसनावली यही है चलो भई फिर तो अपन थोड़ रसा का आगे बढ़ते हैं यह पढ़ेंगे बात करते हैं परसन की गुन गुनाना चालू करते हैं परसन को किसी स्कूल के विद्धार्शियों में को उनके समगर सेक्सिक परसन के लिए साथ नगद पुर्षकार देने के लिए साथ सो रुपे की राशी रखी गई यह अरे भई इनाम बांटने हैं क्या बांटने हैं इनाम इनाम बांटने हैं इनाम के रुपे के तेह साथ सो जैसे मालो कि आपने अच्छा परदर्सन किया और मैंने ये कहा किसी गुरुजी को कि ये साथ सो रुपे इन बच्चों में बांट दो ये 700 रुपए इन बच्चों में बांट दो फिर का गया देखो 700 रुपए की राशी रखी गई है यदि प्रतेक पुर्षकार अपने से ठीक पहले पुर्षकार से 20 रुपए कम है मतलब पुर्षकार कितना कम है 20 रुपए कम है ठीक अपने से 20 रुपे कम है तो परतेक पुरुषकार का मान बताओ तो मैंने क्या कह दिया है गुरु जी को कि जैसे मालो ये बच्चों को कितने रुपे बाँटने है कि 700 रुपे बाँटने है कि सर कैसे बाटे कि परतेक बच्चे को परतेक बच्चे को है ना परते एक बच्चे को अपने से जो पिछला बच्चा है उससे भीस रुपे कम देने है मान लो के एक बच्चे को पचास रुपे मिले दियान देना तो दूसरे बच्चे को कितने मिलेंगे वही तीस ही मिलेंगे सही ना जैसे मान लो एक बच्चे को डेड़ सो रुपे मिले तो दूसरे बच्चे को कितने मिलेंगे फिर एक सो तीस तीसरे बच्चे को कितने मिलेंगे वई एक सो दस ऐसे करम रख लो वई अब लड़को इस परसन में आप देखो पुर्सकार हैं कितने पुर्सकार भाई साथ पुर्सकार हैं कितने पुर्सकार हैं साथ तो हमारे पद्धों की सिंग तो कितने आ गई साथ टोटल रुपे किते हैं साथ सो तो हमारे साथ पद्धों का योगफल क्या गया भाई साथ सो और परतेग पुर्सकार का मान आपको ग्याद करना है इसका मतलब आपको परत्थम पद ए ग्याद करना है ए का पता लग गया तो उसके बाद में 20 रुपए ज़्यादा हो गए ए टू है ना फिर 20 रुपए ज़्यादा हो गए एतरी यानि कम होते जाएंगे इसमें क्या होते जाएंगे भई पर्थम पुर्षकार की राशी तो क्या आएगी हैं सबसे ज़्याद आएगी उसमें से 20 रुपे कम कर देंगे है ना तो ए टू आ जाएगा उसमें से फिर 20 रुपे कम कर देंगे तो एतरी आ जाएगा समझ में आ रहा होगा यानि इसमें हमें साथ सो रुपए क्या बताता है कि ये साथ पुर्षकारों का योग है और पुर्षकारों में क्या हो रहा है कि प्रतेक पुर्षकार में बीस रुपए कम हो रहे हैं तो निशित संग्या जोडने पर या गठाने पर कोई है स्रीनिय दिपराप्त हो तो उसे समानतर स्रीडी कहते है ऐसा पढ़ने पढ़ा है और पुर्सकार किते है साथ है तो है नहीं तो समझ गए एन का मान साथ है एस साथ का मान कितना है सासो है और डी का मान कितना है डी का मान माइनस बीस है डी का मान यह क्या होती जा रही है कम कितनी कम बीस कम कितनी कम बीस कम तो हमें इस स्रेडी का पहला पद यात करना है पहले पद में से बीस रूप गठा देंगे दूसरा जाएगा और दूसरे में से बीस गठा देंगे तीसरा जाएगा तीसरे में से बीस गठा देंगे अगला जाएगा ओक के वई तो अपन बात करते हैं है ना और देखो हाँ यस पलीज चलिए तो हल है लिखेंगे हल आराम से लिखें कोई तक्लीफ वाड़ी बात ही नहीं है लिखेंगे वई दिया है दिया है पुरसकारों की संख्या दोगों पुरसकार बोलते हैं ये पुरसकार होता है पुरसकार पुरसकार नहीं पुरसकार की संख्या यानि एन बराबर साथ सही साथ पुरसकारों का योग एस सेविन का मान कितना है बही साथ सहल बही और प्रतेग पुरसकार पुरसकार अपने से ठीक पहले ठीक पहले पुरसकार से पुरसकार से पुरसकार से बीस रुपए कम है बीस रुपए कम है अर्थार्थ अर्थार्थ डी बराबर कितना आगए माइनस का बीस अब देखो योग फल दे रहे का तो योग फल के सुत्र से ही होगा कब अब एस एन बराबर एन बटा टू एन बटा टू टू ए पलस एन माइनस वन इंटू डी से इस सुत्तर से अपन करेंगे तो एस सेविन बराबर सेविन बटा टू टू एक कामान कितना है बई एक कामान आपको दे रखा है कितना भी नहीं दे रखा ग्यात ही तो करना है पुरुषकार ही तो ग्यात करना है ए क्या है पुरुषकार ही तो है पहला पुरुषकार यह होगा दूसरा पुरुषकार उससे बीस कम होगा एन का गामान 7-1 को डी कामान माइनस का 20 ठीक है भाई अब नेक्स्ट मी लिख लेंगे सात बटा दो जाएगा ये टुए ओजाएगा ये च्छें टूँ-20 हो जाएगा ये 6 इंटू क्या हो जाएगा भाई 20 हो जाएगा माइनस का तो मैं लिखता हूँ याद दिखर के ही लिख रहा हूँ S7 बराबर कितना आया भाई 7 बटा दो 2A 2A का मतलब 2A ही है जात करना है और 6 इंटू माइनस का 20 S7 बराबर 7 बटा दो 2A का मतलब 2A ही और 6 दोनी 12 120 S7 का मांदेर का न 700 रख दो याँ 700 बराबर है 2A माइनस 120 और ये कितना है 7 बटा दो ये कितना है 7 बटे 2 7 बटा दो इधर जाएगा तो उल्टा हो जाएगा 2 बटा 7 हो जाएगा तो इधर क्या बचा भाई 2A माइनस 120 7 एकम 7 100 तो 100 इंटू 2 कितना हो गया भाई 200 और 200 बराबर 2A पलस 2A माइनस 120 लड़को 120 को अपन बाएंपक्स में ले जाते हैं तो कितना हो भाई 200 पलस 120 बराबर 2A पलस का हो गया पक्षांतर करने भी तो ये हो गया 320 बराबर कितना भाई 2A तो ए बराबर 1 के दो गुणा में है तो 320 बटा 2 कितना हो गया भाई 160 बराबर 1 तो प्रथम पुरसकार कितना है भाई प्रथम पुरसकार पुरसकार प्रथम पुरसकार है बराबर कितना है एक सो साथ रुपे दित्तियपुरसकार कितना है है बई है एक सो साथ माइनस बीस कम होता जा यह तो एक सो सारीस रुपे बताओ तरत्तिय पुरसकार इससे भी बीस रुपे कम एक सो चारीश माइनस बीस यहनी वन ट्वन्टी रुपीज चतूर्थे पुरुषकार कितना है भाई 120 माइनस 20 बराबर 100 रुपे और पंचम पुरुषकार पंचम पुरुषकार कितना है भाई 100 माइनस 20 बराबर 100 रुपे और अगर मान लो अध्यापकोस मानता से डिया ग्यान नहीं है ना तो वो माता पची करता रहेगा सस्थम पुरुषकार पुरुषकार रहे भी आएगा यहां यहां भी रहेगा पुरुषकार असी में से 20 किया तो कितना जाएगा भाई 60 और सब्तम पुरुषकार सब्तम पुरुषकार साट माइनस 20 कितना जाएगा भाई 49 इतने रुपे आ जाएंगे आंसर को आंसर की बासा में देना है कि वह इसलिए सारे पुरुषकार यह है समझ में आ गया होगा तो आप देख लेंगे तो देखो आज अपने क्या पढ़ा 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 देखते हैं एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं सबसे पहले पढ़ने पढ़ा परसन नम्मर बारा का भई ऐसे पर्थम चालीस दन पूर्णाइं गयात कीजे जो क्या हैं भई शाट चैसे वी वाज़े हैं तो देखो छै बारा ठारा और चोईस इसमें मैं चालीस पद्दों का योगफल गयात करना है वैस एक का मान से है सारवंतर डी है है ना एन का मान चालीस है सुतर में रखा कैलकुलेशन किया तो कितना है चार जार नो सु पचास और आठ से आठ के पर तम पंदरा गुणजू का योगफल गयात करना है तो एतो कितना है आठ है डी बी कितना है आठ एन का मान कितना है पंदरा इस सुत्र में रखेंगे आ जाएगा फिर देखो अपर ने देखा कि जीरो से पचास के बीच में जीरो से पचास के बीच में हैं कितनी विसमसंग हैं हैं तो जीरो से पचास के बीच में देखो जीरो से पचास के बीच में विसमसंग हैं एक तीन पांस साथ हैं और लास्ट की कितनी है गुंचास तो गुंचास ये कौन सा पद है तो अपने A-N बराबर गुन्चास लेके और N का मान निकाला N का मान कितना है भई N का मान हमारे पास 25 आया तो फिर S-N बराबर N बता टू A-C-L वाले सुत्र में पने रख दिया है ना तो S-N बराबर 25 बता दो 1 प्लस कितना गए भई गुन्चास पहले दिन 200 दूसरे दिन 200 तीसरे दिन 300 चोते दिन तो ऐसे 30 दिनों का उसके क्या जूर्माना लगेगा तो हमें 200 रुपए पर संपद सारवंतर डी 50 रुपए एनका मान 30 है और 30 पदूं का योग फल अपने याद किया तो वह रहे ठेकादार जी के 27,000 700 रुपए क्या हो गए वही है जुर्माने के लग गए फिर है किसी स्कूल में 700 रुपए बच्चों में बांटने हैं कितने बच्चों में बांटने हैं साथ में तो पद्दूं की सिंग क्या साथ फिर है कितना डिफ्रेंस है अपने से ठीक पहले पुर्षकार में 20 रुपए कम है ना तो 20 तो डी में रखने पर तो रखा तो एक आमान कितना है हमारे वाई एक सो साथ एक सो साथ में से बीस कम हुआ तो एक सो चालिस एक सो चालिस में से बीस कम हुआ एक सो बीस में से बीस कम हुआ सो सो में से बीस कम हुआ सी सी में से बीस कम हुआ चालिस तो लास्ट वाले बिद्धारती को 40 रूपे मिले फर्स्ट वाले बिद्धारती को 160 रूपे मिले इस परकार आज हमारी क्लास यह ही क्या होती है पूरण होती है क्या होती है भई आज की कख्षया पूरण है अब next video है आफ का 15 नम्मर होगा तो next video 15 इसमें परसणावली है ना परसणावली 5 समय अंत्री सरीडी है ना वो क्या हो जाएगी पूरान हो जाएगी पूरान हो जाएगी फिर इसका टेस्ट का प्रोग्राम अपने रकेंगे ओर टेस्ट के लिए आप तैयार हो जाएक थेंक यू very much